बच्चे, मैं आपकी सदा साथ हूँ ओम शान्ती, तो आज की अव्यक्त मुरली का पॉइंट है अव्यक्त मुरली की डेट है 30 नवेंबर 92 30 नवेंबर 92 बाबा कहता, कोई भले क्या भी देवे लेकिन आप उसे दुआये दो चाहे कोई क्रोध भी करता है उसमें भी दुआये है क्रोध में दुआये है कि लड़ाई है देखा हमारा नजरिया कैसे होगा न कोई हमारे साथ क्रोध से बात करे तो हम कभी सोच भी नहीं सेखेंगे कि उसमें दुआये है और यही भगवान अभी आके सिखा रहा है कि अगर कोई ऐसी व्यक्ति हमारे सामने आती है तो हमें किस नजरिय से देखना है इसलिए बाबा कह रहा है क्रोध में दुआये है कि लड़ाई है चाहे कोई कितना भी क्रोध करता लेकिन अभी देखो दुआ कैसे लेगी लेकिन आपको याद दिलाता है कि मैं तो परवश हूँ लेकिन आप तो मास्टर सर्वशक्तिवान हो तो दुआये मिली न क्रोध किया उसने लेकिन उसने हमें इंडारिकली क्या बताया देखो मैं तो परवश हूँ मैं अपने क्रोध के ऊपर कंट्रोल नहीं कर सकता हूँ लेकिन आप तो कर सकते हो तो दुवाएं मिले न, तो याद दिलाया कि आप मास्टर सर्वशक्तिवान हो, आप शीतर जल डालने वाले हो, तो क्रोधी ने दुवाएं दी न, देखा ऐसे भी परित परिस्थिती में भी अच्छाई ढूमना ये भगवान ही सिखा सकते हैं और कोई नहीं, इसलिए बाब वक्ति से हमें दुवा लेने की वो प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि हर वक्त मैं अगर दुवा लेता रहूंगा तो दुवंगा भी क्या, तो हर वक्त सारे के गुण ही देखता रहूंगा, ना कि चलो क्रोध भी किया, लेकिन उसने मुझे क्या रिमाइंड किया है, तो बाब के पुश्प में भी देखो, कितनी विशेषता है, कितनी गंदी खाद से, बदबु से, खुद क्या लेता है, खुश्बु लेता है, ना, गुलाब के पुश्प की खाद स्मेल की है कभी, बहुत गंदी रहती है, लेकिन गुलाब का पुश्प की जो खुश्बु, वो तो मालुम है तो उन्हेंने गंदी खाद ली लेकिन वापस रिटरंग क्या किया खुश्बू तो गुलाब का पुश्बू बद्बू से खुश्बू ले सकता है और आप कुरोधी से दुवाई नहीं ले सकते तो विश्ब महाराजन गुलाब का पुश्ब बनना चाहिए या आपको बनना चाहिए क्या समझते हैं गुलाब का पुश्बू देखो निगेटिविटी से पॉजिटिविटी दे रहा है और हम क्या सोच रहे हैं उसने ऐसा बात किया तो मुझे भी ऐसे ही करना पड़ेगा निगेटिव है तो हम सोचते हमें भी निगेटिविए करना पड़ेगा वो क्रोध कर रहा है तो मुझे भी थोड़ा दिखाना पड़ेगा ना रोग बाबा कहते नहीं अगर हम ऐसा सोच रहे तो बाबा फिर पूच रहा है यह गुलाब का पुश्ब विश्व का मालिक बन तो अगर हमें बना है तो बात्तावरण शाहे कैसा भी हो मुझे उसमें से अच्छा ही देनी है मुझे उसमें से दुआ लेनी है इसलिए विश्व महाराजन गुलाब का पुश्ब बनना चाहिए यह आपको बनना चाहिए यह कभी नहीं सोचो यह ठीक हो तो मैं ठीक हूं यह सिस्टम ठीक हो तो मैं ठीक हो कभी सागर के आगे जाकर कहेंगे है लहर आप बड़ी नहीं छोटी आओं टेड़ी नहीं सीधी आओं ऐसे कहेंगे कभी सागर के किनारे बैठे हैं, और हर एक लहर अलग अलग है, कभी बड़ी आती है, कभी छोटी आती है, कभी टेड़ी आती है, कभी सीधी आती है, तो उस वक्त हम उसको नहीं कहेंगे न, ऐसे क्यों पाटन तो बदलते क्यों हो, हर वक्त हम ऐसे तो नहीं कहेंगे न, लेकिन जो हो रहा है उसक और इसलिए बाबा केते हैं यह संसार भी सागर है सभी लेरे न टेड़ी होंगी न सीधी होंगी न बड़ी होंगी न छोटी होंगी तो यह आधार नहीं रखो यह ठीक हो जाए तो मैं ठीक हो जाऊ क्या बोला बाबा ने यह ठीक हो जाए तो मैं ठीक हो जाऊ यह आधार नहीं रखो तो परिस्थिती बड़ी यह आप बड़े क्या पूछ रहा है बाबा परिस्थिती बड़ी है या आप बड़े बाप दादा के पास तो सब बाते पहुंचती है न ये ठीक कर दो तो मैं भी ठीक हो जाओ इस क्रोध करने वाले को शीतल कर दो तो मैं शीतल हो जाओ इस खिटखिट करने वाले को किनारे कर दो तो सेंटर ठीक हो जाए ऐसे रुहरियान नहीं करना आपका स्लोगन ही है, बदला न लो, बदल कर दिखाओ, अंडरलाइन बदला न लो, बदल कर दिखाओ, यह ऐसे क्यों करता है? ऐसा नहीं करना चाहिए, इसको तो बदलना ही पड़ेगा बाबा कहता परंतु स्वर को बदलू दूसरा बदले न बदले हमें उससे कुछ लेना देना नहीं है पहले हमें अपना नजरिया बदलना है शांति किसको चाहिए मुझे चाहिए न तो बदलना भी किसको पड़ेगा हम ऐसा तो नहीं कहते हैं मेरे सर में दर्द है तो आप एक टैबलेट लेलो नहीं जिसके सर में दर्द है वही तो टैबलेट लेता है और वैसे ही बाबा कहता है आपको सुख चाहिए आपको शार्थी चाहिए तो बदलना भी किसको पड़ेगा? हमें बदलना पड़ेगा. हमारा प्रब्लम ही वो हो जाता है कि हम बार-बार दुसरों के बदलने का इंतजार करते हैं और इंतजार करते करते ठक जाते हैं. इसलिए बाबा कहे रहा है, ऐसा कभी नहीं कहो कि वो बदले तो ठीक, वो शीतल हो जाए तो में शीतल हो जाओ? नहीं, बाबा कहते है स्वपरंतु पहले स्वप को बदलो स्वपरिवर्तन से विश्वपरिवर्तन वा अन्या का परिवर्तन या अन्या के परिवर्तन से स्वपरिवर्तन है इसलोगन रॉंग तो नहीं बना दिया है क्या करेंगे चुछ को बदलेंगे या दुसरों को बदलने में संवय समय गवाएंग क्या सोचते हैं हमें खुद को बदलकर tejzy होना है या वेट करने दूसरों को बदलने का देख हो लॉपकिक में हमने क्या आज तक यहां आने से पह हुआ हम कह रहे हम अपने तरीके से ठीक है कोई भी नहीं बदल रहा है इसलिए तो रिष्टों में इगो रिष्टे क्यों दूर हो जाते हैं क्योंकि तू पहले सौरिबल और वो कहता है तू पहले सौरिबल कौन जो केगा मैं तो अपने साइड से राइट हूँ वो कहता है मैं भी अपने साइड से राइट हूँ और इसलिए बाबा क्या कहता है कि अपने को बदलो दूसरे को बदलने के लिए दूसरा बदले या नबदले उसमें समय नहीं गवाँ पिर बाबा कहते है चाहे एक वर्ष भी लगा कर देखो स्वर को नहीं बदलो और दुसरों को बदलने की कोशिश करो समय बदल जाएगा लेकिन ना आप बदलेंगे न वो बदलेगा एक साल के बाद वो कहेगा मैं राइट था और हम कहेगे मैं राइट था और इसलिए उसका कुछ सोलिशन नहीं नुकलेगा तो बाबा कहते समझा तो सर्व खजानों के मालिक बनना एर्थात समय पर खजानों को गारे में लगाना हो तो दुआ भी एक खजाना है और बाबा कहते दुआ देना है दुआ लेना है चाहे कुरोधी भी सामने आए तो अब भी मुझे पहले दुआ लेने की भी ताकत उसमें होनी चाहिए तो मेरे मुख से उसके प्रतिवी क्या निकलेगा हम अपसेट नहीं होगे तो कि हम अपने आपको रिमाइंड करेंगे आरे मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हो उसने मुझे भी कहा है वो मुझे शक्ति दे रहा है तो यह दुआ लेना तो बाबा कहता है दूसरों को लोग अच्छा ओन शक्ति कि आया तो